नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे शमशेर बहादुर सिंह जी की कविता बात बोलेगी। इस कविता में कवि ने समाज की सच्चाई को सामने रखा है और उसमें बताना चाहते हैं कि समाज किस प्रकार से वर्तमान परिस्थितियों का सामना करे, उसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं। अगर उसकी बात में बल है या उसकी बात में अगर ताकत है तो उसकी बात बोलेगी। यानी इसमें क्या बताना चाहते हैं कि अगर हम सत्य के पक्ष में खड़े हैं तो हमारी आवाज़ ही हमारा सहारा है या हमारी आवाज़ ही हमारा सबल है। तो आइए देखते हैं क्या कहते हैं। कवि कहते हैं, बात बोलेगी हम नहीं, भेद खोलेगी बात ही। सत्य का मुख झूठ की आँखें क्या देखें। सत्य का रुख समय का रुख है, अभय जनता को सत्य ही सुख है, सत्य ही सुख है। यहाँ पर कवि क्या कहना चाहते हैं कि समय आने पर हमारी बात ही हमारा ताक, हमारी ताकत बनेगी या हमारा साहस बनेगी तो बात बोलेगी, यानी हमारे विचार ही बोलेंगे। हमें बोलने की आवश्यकता नहीं है, शोर शराबा मचाने की आवश्यकता नहीं है। अगर हमारी बात सच्ची है तो वो अपने आप ही समय के साथ सामने आएगी, भेद खोलेगी और हमारी बात ही समाज की सच्चाई का भेद खोलेगी। समाज की सच्चाई क्या है उसको प्रकट करने के लिए किसी अन्य सहारे की हमें कोई आवश्यकता नहीं है। बात ही, यानी जो भेद खोलेगी वो कौन खोलेगी? हमारी बात ही हमारा भेद खोलेगी या समय की सच्चाई को बताएगी, सच्चे समय की सच्चाई को सामने लेकर आएगी। सत्य का मुख झूठ की आँखें क्या देखें। तो यहाँ पर कवि क्या कहना चाहते हैं कि जो सच्चा व्यक्ति है वो अपनी बात को मुखर करेगा, मुख से, मुख यानी बात, अपने मुख से अपने विचारों को अभिव्यक्त करेगा, अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए आवाज़ उठाएगा। जबकि जो झूठा है उसी की आँखें भय से भरी हो सकती हैं, यानी वो अपनी आँखों में भय लेकर, डर का भाव लेकर घूमता रहे या वो अपने आँखों में डर प्रकट करे। कौन? जो झूठा है। लेकिन जो सत्य व्यक्ति है उसकी बात बोलेगी, उसके मुख से उसकी आवाज़ उठेगी, वो अभिव्यक्त करेगा। क्या देखें कि इस समय हम क्या देखें, जो वर्तमान समय है इसमें क्या देखें, सत्य के रुख को देखें या समय के रुख को? सत्य का रुख जैसा है समय का रुख भी वैसा ही है। रुख से तात्पर्य क्या है कि जैसी हवा चल रही है, जिस तरफ लोग जाना चाहते हैं, किधर जाना चाहते हैं, सत्य के साथ जाना चाहते हैं। यानी सत्य जिस तरफ बढ़ रहा है समय भी उसी के साथ चल रहा है। अभय जनता को सत्य ही सुख है, सत्य ही सुख है।
अभय, भय से रहित, डर से रहित जो जनता है, उसे सत्य ही सुख देता है, उसके लिए सत्य ही सुखदाई है। यानी अब जनता अपने सुख के बारे में जानती है और वो किसी भी भय से डरने वाली नहीं है, उसने अपने भय को जीत लिया है और इसीलिए वो हमेशा सत्य का साथ दे रही है या सत्य में अपना सुख तलाश रही है। दैन्य दानव, काल भीषण, क्रूर स्थिति, कंगाल बुद्धि, घर मजूर। क्या कहना चाहते हैं कि जो दीनता है, जो दैन्यता है या दीनता है, उसने दानव का रूप धारण कर लिया है। काल समय भीषण है, क्रूर है स्थिति और परिस्थितियाँ विपरीत है। ऐसी विपरीत परिस्थितियों में कंगाल बुद्धि यानी जो बौद्धिक दरिद्रता है उसका सामना भी व्यक्ति को करना पड़ रहा है। इसीलिए सभी मजूर हैं, सभी मजबूर हैं, हर घर मजबूर हैं। किसके कारण? अपनी दीनता के कारण, अपनी गरीबी के कारण, निर्धनता के कारण और अपनी बुद्धि का पूर्ण रूप से उपयोग ना कर पाने के कारण। तो इसलिए कवि कहते हैं कि हमें आह्वान करना चाहिए। किस लिए आह्वान करना चाहिए? सत्य का क्या रंग, प्रश्न करना चाहिए। हमें आवाज़ उठानी चाहिए सत्य की, कि हम सत्य के बारे में पूछें और कैसे पूछें। पूछो एक संग, एक साथ, एक स्वर में हमें ये पूछना चाहिए। अर्थात जो कठिन समय है उसके पीछे सच्चाई क्या है, वास्तविकता क्या है, सत्य का क्या रंग है, ये हमें ढूंढना चाहिए, आवाज़ उठानी चाहिए और हमें पूछना चाहिए। और वो पूछने का तरीका कैसा हो? एक संग, एक साथ, एक स्वर में। अगर हम एक आवाज़ उठाएंगे, सभी मिलकर उस आवाज़ को बुलंद करेंगे, तो जो राजनीति में भ्रष्टाचारी व्यक्ति बैठे हैं या जो प्रशासनिक दशा को सुधारने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, केवल अपनी जेबें भरने के लिए लोग तैयार बैठे हैं, उन लोगों के विरोध में हमें एक स्वर में आवाज़ उठानी चाहिए। और ये आवाज़ किस लिए उठनी चाहिए? अपनी विपरीत परिस्थितियों की वास्तविक सच्चाई को जानने के लिए। देखिए, इस कविता में मुख्य बात क्या है कि ये कवि ये मानते हैं कि कोई भी परिस्थितियां अचानक नहीं आती। अगर आज हमारी सामाजिक स्थिति अच्छी नहीं है तो उसके पीछे कारण क्या है वो ढूंढना चाहिए। और वो कारण कैसे ढूंढा जा सकता है? जब हम उन परिस्थितियों के विरोध में स्वर उठाएंगे, हम बात कहेंगे, हम विचार रखेंगे और वही विचार हमारे प्रश्न बनेंगे जिसके उत्तर हमें मिलेंगे या हमें ढूंढने चाहिए।
एक जनता का दुख एक, कि जनता जो हमारा समाज है, समाज के जो लोग हैं, उनका दुख भी एक है। हवा में उड़ती पताकाएँ अनेक, लेकिन हवा में जो पताकाएँ उड़ रही है, पताका क्या है? जो झंडे उड़ रहे हैं वो अलग है। और ये झंडे या पताकाएँ किसके हैं? ये राजनीति के हैं। जो राजनीतिक अपना स्वार्थ सिद्ध करना चाहते हैं, उनके अलग अलग पताकाएँ या झंडे हो सकते हैं, या जो धर्म के प्रचार प्रसार में लोग लगे हुए हैं और अपने नारा, अपना नारा बुलंद करना चाहते हैं, उनके झंडे अलग हो सकते हैं। लेकिन जनता का झंडा तो एक ही है, क्योंकि जनता का दुख एक है। उनका दुख क्या है? जीवन में जो गरीबी है, दरिद्रता है, वही उनका दुख है और वो एक समान है। यानी उस दुख के बारे में कवि यहाँ पर कहते हैं कि संपूर्ण सामाजिक जो परिस्थितियाँ हैं वो खिलाफ हैं, जनता के विपरीत हैं और इसीलिए जनता का दुख एक है। लेकिन हमारे आसपास अगर हवा में या वातावरण में हम देखें तो अनेक पताकाएँ हैं, अनेक झंडे हैं और वो झंडे किसके हैं? कुछ राजनीतिक पार्टियों से जुड़े हुए हैं और कुछ धार्मिक विचारधाराओं से परिपूर्ण या अपने धर्म के प्रचार प्रसार के लिए फहराती हुई पताकाएँ दिखाई देती हैं। लेकिन उनसे सामान्य मानव को कोई सरोकार नहीं है, वो सामान्य मानव के लिए कहीं भी उपयोगी नहीं है। दैन्य दानव, यानी जो दीनता है उसने दानव का रूप ले लिया है, इतनी भयंकर परिस्थिति आ गई है कि मानव दीन हो गया है। क्रूर स्थिति और परिस्थितियाँ विपरीत विपरीत है, बुद्धि कंगाल हो चुकी है, सोचने विचारने की शक्ति अब खत्म हो चुकी है, मजूर घर भर और सभी लोग मजबूर हो गए हैं। किसके कारण? विपरीत परिस्थितियों के कारण। एक जनता का अमर वर, एकता का स्वर। और जनता को अमरता का वरदान किसमें प्राप्त हुआ है? एकता में। अगर जनता में एकता का स्वर है, एकता का भाव है, तो हम जब जानते हैं कि एकता में बल है। उसी विचार को यहाँ पर कवि ने रखा है कि जनता अगर एक स्वर में रहेगी, एक साथ बोलेगी, तभी उसे अमरता का वरदान मिल पाएगा। अन्यथा अगर वो ऐसा नहीं करती, अगर वो एकता को त्याग देती है या एक स्वर में अपनी बात, अपने विचारों को, अपनी समस्याओं को, अपनी विपरीत परिस्थितियों के प्रति जो स्वर है वो नहीं उठाती, तो अन्यथा क्या होगा? स्वातंत्र्य इति, यानी जो उसकी स्वतंत्रता है, उसका स्वाभिमान है, उसकी उसका जो स्वयं का विचार है या उसका जीवन है वो समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं कि हमें सत्य के पक्ष में खड़ा होना है, तभी हमारी बात बोलेगी और वो हमारी विपरीत परिस्थितियों का भेद भी खोलेगी। अर्थात हमें वक्त की सच्चाई के बारे में केवल हमारी बात ही है, हमारे प्रश्न ही है जो हमारे लिए उत्तर ढूंढ सकते हैं।
तो इस कविता में कवि ने सच्चाई के संबंध में अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं और कवि कहते हैं कि सच्चाई को प्रकट करने के लिए किसी और की आवश्यकता नहीं, जो सच्चाई है वो स्वयं बोलेगी, स्वयं अपने को सामने लेकर आएगी, अपने आप को सामने लेकर आएगी और समाज की वास्तविकता को स्पष्ट करेगी। तो बहुत ही सरल सामान्य भाषा में लिखी हुई एक कविता है जो सामाजिक जीवन का या समाज की विपरीत परिस्थितियों का बहुत ही सुंदर चित्र यहाँ पर प्रस्तुत कर रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि कविता अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। आप इस कविता को जब करें तो इसे वर्तमान परिस्थितियों के साथ जोड़कर देखें कि वर्तमान परिस्थितियों में हमें अपने हक या अधिकार प्राप्त करने के लिए स्वर उठाना पड़ता है, बात कहनी पड़ती है, आंदोलन चलाने पड़ते हैं और अगर हमारी बात सच्ची, सच्चाई से भरी हुई है या सत्य से परिपूर्ण है तो अपने आप ही वो समाज में बदलाव लेकर आएगी, ऐसा कवि इसमें बताना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।